Hello student, current affair class में आप सभी का स्वागत है और हम इस current affairs क्लास में कंप्लीट कर रहे हैं एक साल के पूरे current affairs को विथ ऑब्जेक्टिव। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के current affairs को और पहला क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर कौन सा दिख रहा है। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है, भारत ने भीषण आर्थिक संकट से जूझ रहे किस देश को ऋण सुविधा के तहत चौवालीस हजार टन से अधिक यूरिया मुहैया कराया है? तो भारत ने सहायता करी है, एक देश है जो आर्थिक संकट से जूझ रहा है, उस देश का नाम क्या होगा? ऑप्शन डी श्रीलंका। श्रीलंका की मदद करी है इंडिया ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार द्वारा थिंक टैंक नीति जी ट्वेंटी के लिए भारत का नया शेरपा कौन चुना गया है? तो कुल मिला के जी ट्वेंटी का नया, भारत में नया शेरपा कौन है? तो नए शेरपा है ऑप्शन ए अभिकांत, अमिताभ कांत, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा जी ट्वेंटी के नए शेरपा। 2023 में जी ट्वेंटी भारत में ही होगा, है ना, भारत ही अध्यक्षता करेगा जी ट्वेंटी की 2023 में, इसे भी आप ध्यान रखना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, तेरह एक्सप्रेसवे या थर्टीन एक्सप्रेसवे वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया? तो देश का पहला राज्य है उत्तर प्रदेश, जहां पर थर्टीन एक्सप्रेसवे है। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जापान के किस पूर्व प्रधानमंत्री को नारा शहर, शहर का नाम है नारा, नारा शहर में भाषण देने के दौरान गोली लगने के बाद इनकी मृत्यु हो गई। तो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री इनकी मृत्यु हो गई गोली लगने के कारण, उनका नाम है ऑप्शन बी शिंजो आबे। ये क्वेश्चन आने की संभावना रहेगी, इसे आप ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए बूस्टर डोज के अंतर को 9 महीने से घटाकर कितने महीने कर दिया है? अब 9 महीने का अंतर था बूस्टर डोज में, अब महीने का अंतर हो गया है 6 महीने का। ऑप्शन डी 6 महीने इसका सही आंसर है। चलिए अगला देखते हैं। अगला, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला है मुश्ताक, एक सेकेंड, हाँ, मुश्ताक, मुश्ताक अब्बास नकवी ने किस मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया? तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। अब किस पद से दिया है? पद है ऑप्शन है केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्री के पद से मुश्ताक, मुश्ताक अब्बास नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस देश ने तमिलनाडु में कुंडलकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए तकनीकी की आपूर्ति के लिए समझौते पर हस्ताक्षर करे? तो भारत में एक तमिलनाडु में जगह है, तमिलनाडु में कुंडलकुलम परमाणु संयंत्र में तकनीकी समझौता के रूप में हस्ताक्षर किसके साथ किए हैं? तो करे हैं रूस के साथ। रूस मदद करेगा इस परमाणु ऊर्जा संयंत्र में भारत की। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्या है, किस देश में किस देश में सरकार ने देश में भीषण सूखे को देखते हुए पो नदी के आसपास के पांच उत्तरी क्षेत्रों में आपातकाल की घोषणा कर दी है? तो पहली चीज पो नदी का है, जहाँ पो नदी होगी उसके आसपास पांच उत्तरी क्षेत्रों में आपातकाल की घोषणा करने वाला देश का नाम क्या है? देश का नाम है ऑप्शन बी इटली। इटली ने आपातकाल लगा दिया यहाँ पर सूखे को देखते हुए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला है किस राज्य में वैज्ञानिक काई चटनी को भौगोलिक संकेत की रजिस्ट्री के लिए प्रस्तुत किया गया? तो ये काई चटनी को भौगोलिक टैग मिल चुका है, ऑप्शन है उड़ीसा में। उड़ीसा में प्रस्तुत किया है इसे जीआई टैग के लिए। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? हाल ही में किस राज्य के लोगों ने साओ जो आओ त्यौहार मनाया है? तो ये बड़ा ही अजीबोगरीब नाम वाला त्यौहार है, मनाया गया है कहाँ पर? ऑप्शन सी गोवा में। गोवा में मनाया गया है ये फेस्टिवल। अगला देखते हैं, अगला क्या है क्वेश्चन है, भारत में पहली, पहली भारत नेपाल, भारत में पहली भारत नेपाल या इसको कॉमा कर लेना, भारत गौरव पर्यटन ट्रेन को किस रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाई गई है? तो भारत और नेपाल के बीच में ट्रेन चलेगी, इसे नाम दिया है भारत गौरव पर्यटन ट्रेन। ये कहाँ से हरी झंडी मिल चुकी है? इस ट्रेन को मिली है option B Safdarjung railway station से मिली है इसे हरी झंडी, और ये भारत से नेपाल के बीच में चलेगी। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? किस राज्य सरकार ने एस एम कृष्णा, आर नारायण मूर्ति और प्रकाश पादुकोण को सब पहले केम्पेगौड़ा पुरस्कार देने की घोषणा करी? तो केम्पेगौड़ा तीन लोगों को मिला है, कृष्णा, नारायण और प्रकाश पादुकोण, इन इन तीनों को मिला है केम्पेगौड़ा पुरस्कार। कहाँ किस सरकार ने दिया है? तो बोलना कर्नाटक सरकार ने दिया है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है कर्नाटक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? हाल ही में कौन सा राज्य राज्य चिकित्सा बीमा योजना मेडिसेप योजना शुरू करता है या की है? तो कौन सी राज्य सरकार ने यह चिकित्सा बीमा योजना शुरुआत की है? तो राज्य सरकार का नाम है केरल। केरल ने यह योजना की शुरुआत की है, योजना का नाम है मेडिसेप, चिकित्सा से संबंधित है ये। चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त प्रशासकों की समिति की सहायता के लिए सलाहकार समिति बनाई गई, इसके अध्यक्ष का नाम क्या है? इन इसके अध्यक्ष का नाम है रंजीत बजाज। ऑप्शन डी रंजीत बजाज सलाहकार समिति के अध्यक्ष है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? हाल ही में जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट में अफोर्डेबल टेनेंट में एशिया में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? तो अफोर्डेबल टैलेंट है, मतलब एक रिपोर्ट आई है इकोसिस्टम, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम की रिपोर्ट आई है, इसमें अफोर्डेबल टैलेंट में एशिया में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? तो प्रथम स्थान पर रहा है केरल।
इकोसिस्टम वाले, टैलेंट वाले राज्यों की श्रेणियों में <coughs> प्रथम स्थान पे कौन सा है? केरल राज्य, इसे आप ध्यान रखना। अगला देखते हैं, वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक स्वर्ण पुनर्चक्रण में भारत निम्न में से कौन से स्थान पर रहा है? तो ये गोल्ड के पुनर्चक्रण के स्थान पर, स्थान के यदि रैंकिंग की बात की जाए तो भारत चौथे स्थान पर रहा है। ऑप्शन सी चौथे स्थान आंसर सही सही आंसर आएगा। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए नारी को नमन योजना शुरुआत करी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश ने। हिमाचल प्रदेश की एक योजना है जो महिलाओं से संबंधित है, नाम है नारी को नमन। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। भारत का सबसे बड़ा सौर सौर ऊर्जा संयंत्र एनटीपीसी द्वारा किस राज्य में पूरी तरीके से चालू कर दिया गया है? तो इस राज्य का नाम है तेलंगाना। तेलंगाना में सौर ऊर्जा संयंत्र से एनटीपीसी ने पूरी तरीके से यह तैरता हुआ सौर संयंत्र चालू कर दिया है, सबसे बड़ा भारत का है ये। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। एक सेकेंड, चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या है। अगला देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है, आंसर आएगा ऑप्शन ए, जुलाई के पहले शनिवार को। जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस के रूप में मनाया जाता है जुलाई का पहला शनिवार, इसे आप याद रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या है। नीरज चोपड़ा ने हाल ही में डायमंड लीग में शानदार प्रदर्शन करते हुए किस पदक पर कब्जा किया है? तो कब्जा जमाया है, तो कौन से पदक पर जमाया है? तो बोलना ऑप्शन बी, स्वर्ण पदक। स्वर्ण पदक जीता है डायमंड लीग में और ऐसा कारनामा करने वाले यह पहले इंडियन बन चुके हैं। तो चलिए, पहले एथलीट बन चुके हैं। चलिए अगला पहला अगला क्वेश्चन देखते हैं। डेयरी और पशुपालन मंत्रालय ने 28 जून 2022 को किस शहर में वन हेल्थ पायलट प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है? तो वन हेल्थ पायलट प्रोग्राम या योजना लागू की गई है, ऑप्शन है बेंगलुरु में। कहाँ लागू की गई है? बेंगलुरु में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो औरंगाबाद का नया नाम हो चुका है ऑप्शन बी संभाजीनगर। संभाजीनगर अब नाम हो चुका है औरंगाबाद का, पहले नाम था औरंगाबाद, अब है संभाजीनगर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्यूएस बेस्ट स्टूडेंट सिटीज 2023 के अनुसार दुनिया भर के छात्रों के लिए रहने के लिहाज से भारत में सर्वोच्च रैंक वाला शहर कौन सा है? तो ये बन चुका है मुंबई। मुंबई सबसे अच्छा स्टूडेंट के हिसाब से क्यूएस बेस्ट स्टूडेंट स्टडी 2023 के अनुसार छात्रों के लिए सबसे अच्छा शहर मुंबई। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्या है? दीपक पुनिया ने किर्गिस्तान के बिश्केक में अंडर अंडर 23 एशिया कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो पदक इन्होंने जीता है कांस्य पदक। नाम है दीपक पुनिया, को उसके से संबंधित, कुश्ती खेल से संबंधित है। किर्गिस्तान के बिश्केक में अंडर 23 एशिया प्रतियोगिता में इन्होंने कांस्य पदक जीता है, इसे आप याद रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखना। केंद्र सरकार द्वारा किस तारीख से सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया? तो सिंगल यूज प्लास्टिक बैन हो चुका है। कब से बैन हुआ है तो याद रखना ऑप्शन बी 1 जुलाई 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध या बैन लगा दिया है। ध्यान रखना, क्वेश्चन आने की संभावना रहेगी। अगला देखते हैं, हाल ही में कौन federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष बन चुकी है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि महिलाओं पे क्वेश्चन आया है। Federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष, इनका नाम है ऑप्शन है लीजा स्टालेकर, इनकी अध्यक्ष बन चुकी है। आप क्वेश्चन को ध्यान रखना, क्वेश्चन आने की संभावना है, महिलाओं पे क्वेश्चन आता है। चलिए अगला देखते हैं, किस देश ने अंतरिक्ष में ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजना लॉन्च किया है? लॉन्च करने वाला देश है, इसका नाम है ईरान। ऑप्शन डी ईरान सही आंसर है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है किस राज्य में वाहन की निगरानी प्रणाली सुरक्षा मित्र परियोजना शुरू की गई है? तो योजना का नाम है सुरक्षा मित्र परियोजना, वाहन निगरानी से संबंधित है। किस राज्य द्वारा शुरुआत किया गया है? तो राज्य का नाम है केरल। ऑप्शन डी केरल इसका सही आंसर है। अगला देखते हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में 2022 की रिपोर्ट है, भारत का स्थान है ऑप्शन एक सौ पचासवां, एक सौ पचासवें स्थान पर प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान है। इसे आप याद रखना, आने की संभावना रहेगी। अगला देखते हैं, और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रैंकिंग का क्वेश्चन है। हाल ही में जारी हाल ही में जारी फीफा विश्व रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम का स्थान क्या है? का स्थान क्या है या किस स्थान पर रही है भारतीय टीम? तो भारतीय टीम किस स्थान पर रही है? तो किस स्थान पर रही है बोलना एक सौ चारवें स्थान पर है। फीफा रैंकिंग में भारत, भारतीय फुटबॉल टीम का स्थान कौन सा है? 104, एक सौ चारवें स्थान पर है। चलिए अगला देखते हैं, राष्ट्रीय जांच एजेंसी राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए प्रमुख के रूप में कौन नियुक्त किए गए? तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नियुक्त प्रमुख नियुक्त किए गए हैं, इनका नाम है दिनकर गुप्ता। ऑप्शन डी दिनकर गुप्ता इसका सही आंसर है। इसे भी आप याद रखना। राष्ट्रीय जांच, जांच कब करेंगे? दिन में करेंगे। दिनकर गुप्ता इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य ने 3700 मेगावाट की Adani Adani green agency energy green energy परियोजना को मंजूरी दी है? तो किस राज्य ने मंजूरी दी है? राज्य का नाम है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने मंजूरी दी है 3700 मेगावाट ग्रीन एनर्जी परियोजना में, अडानी ग्रीन एनर्जी परियोजना में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम एवं अंतर्राष्ट्रीय टेनिस संघ के संघ ने किसे गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड 2021 से दिया है? तो टेनिस में गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड 2021 मिला है ऑप्शन ए विजय अमृतराज को। इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन ए विजय अमृतराज। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय के सत्ताईसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो हिमाचल प्रदेश के सत्ताईसवें ट्वेंटी सेवन में मुख्य न्यायाधीश कौन बने हाईकोर्ट के? तो ये बने हैं ऑप्शन है अमजद अतेशाम सैयद, ऑप्शन है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना किस राज्य से संबंधित है? तो बाल गोपाल योजना संबंधित है ऑप्शन ए राजस्थान से। बाल गोपाल योजना, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना राजस्थान से संबंधित है, इसे आप याद रखना। योजनाओं पे भी क्वेश्चन आते हैं। अगला, हाल ही में राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 किसे प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो एमएसएमई के प्रथम पुरस्कार सम्मानित किया गया है असम को। इसका सही आंसर आएगा असम। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस किस दिव, किन दिन पर मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है ऑप्शन सी तेईस जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? पासपोर्ट सेवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो पासपोर्ट सेवा दिवस मनाया जाता है ऑप्शन बी 24 जून को। 24 जून को मनाया जाता है। एक सेकेंड, 24 जून को मनाया जाता है पासपोर्ट सेवा दिवस। इसे आप ध्यान रखना, क्वेश्चन आ जाएगा दिवस पे भी। अगला, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2022 के अनुसार रहने के लिहाज से दुनिया का सबसे अच्छा शहर कौन सा है? तो सबसे अच्छा रहने के हिसाब से सबसे अच्छा शहर है ऑप्शन है वियना। ऑप्शन है वियना रहने के हिसाब से सबसे अच्छा शहर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश ने नूरी रॉकेट को सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है? तो नूरी रॉकेट किसने प्रक्षेपित किया है? तो बोलना ऑप्शन सी दक्षिण कोरिया द्वारा इसे लॉन्च किया गया है नूरी रॉकेट को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने 48वां 48वां जी सेवन सम्मेलन 2022 का आयोजन किया है? तो जी सेवन फोर्टी एटवां आयोजन हुआ है ऑप्शन बी जर्मनी में। इसका सही आंसर आएगा जर्मनी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा देश एशियाई साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में 27 पदक के साथ शीर्ष पर रहा? तो एशियाई साइकिलिंग चल रही है चैंपियनशिप 2022 चल रही थी, 27 पदक जीते हैं, किसने जीते हैं? जापान ने, और शीर्ष स्थान पर रहा है जापान। ऑप्शन है जापान सही आंसर है। अगला देखेंगे, रक्षा मंत्रालय एवं गृह मंत्रालय ने अग्निवीरों के लिए 4 वर्ष की सेवा के बाद कितने प्रतिशत नौकरियां आरक्षित करने की घोषणा की है? तो कितने प्रतिशत? बोला 10% इनका आरक्षण मिला है। चलिए अगला देखते हैं, हाल कौन सा ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी वनडे इतिहास में, ध्यान रखना वनडे इतिहास में आप ध्यान रखिए, है ना, क्वेश्चन इंटरनेशनल टी ट्वेंटी पे आप ध्यान रखिए, ये वनडे की बात कर रहा है, ठीक है। तो कौन सा ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी है वनडे इतिहास में 99 रन पर स्टंप आउट हो गया और ये दूसरे क्रिकेटर बन गए इससे। इनका नाम है डेविड वार्नर, ऑस्ट्रेलिया टीम के खिलाड़ी है डेविड वार्नर, जो 99 रन पर स्टंप आउट हो चुके हैं और दूसरे क्रिकेटर बन चुके हैं। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, one ration one nation one ration card योजना से जुड़ने वाला देश का अंतिम राज्य कौन सा है? तो अंतिम राज्य है असम। असम अंतिम राज्य है जो इस योजना से जुड़ा है। योजना का नाम है one nation one ration card योजना। अगला देखते हैं, अगला क्या है, किस देश ने विश्व की, विश्व में पहली बार आर्कटिक भेड़िया का क्लोन बनाया है? अब ऐसी चीजें बनाने वाला एक ही देश है जो आपको ऑप्शन में दिख भी रहा होगा, चीन। विश्व का पहली बार आर्कटिक भेड़िया का क्लोन बनाने वाला देश कौन सा है? ऑप्शन डी चीन। चीन इसका सही आंसर है। अगला देखेंगे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एन्नम एब्रुथम योजना लॉन्च की है? तो ये योजना लॉन्च करने वाला राज्य है, इसका नाम है तमिलनाडु। ऑप्शन बी तमिलनाडु के द्वारा यह योजना लॉन्च की गई है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है, किस देश ने सबसे बड़ा और सबसे आधुनिक विमान वाहक पोत फ्यूजियान लॉन्च किया है? तो फ्यूजियान लॉन्च करने वाला जो दे, देश है, हाँ ये देश है चीन। ऑप्शन डी चीन इसका सही आंसर होगा। किस देश के द्वारा सबसे बड़ा और सबसे आधुनिक विमान वाहक पोत फ्यूजियान किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? चीन के द्वारा। अब भारत का कौन सा विमान वाहक पोत सुर्खियों में रहा है? तो वो रहा था विक्रांत, ये भी ध्यान रखना, सुर्खियों में वो रहा था। चलिए अगला देखते हैं, विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस मनाया जाता है ऑप्शन ए 19 जून को मनाया जाता है विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस। अगला देखेंगे, फीफा अंडर 17 विश्व कप, महिला विश्व कप का आयोजन किस देश में हुआ? तो सत्रह अंडर 17 सत्रह साल में महिला विश्व कप का आयोजन हुआ है, फुटबॉल संबंधित है ये, और कहाँ आयोजन हुआ है? हुआ है भारत में। ऑप्शन सी भारत इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम क्या है? तो 21 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, इसे आप ध्यान रखना 21 जून को मनाया जाता है। इसकी थीम थी option A yoga for humanity. Option A इसका सही आंसर है, यो, योगा फॉर ह्यूमैनिटी, इसे आप याद रखना, ऑप्शन ए सही आंसर है। अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन है दिवस पर वर्ल्ड रेफ्यूजी डे कब मना, किस दिन पर मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 20 जून को। ऑप्शन ए 20 जून इसका सही आंसर है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। केंद्र सरकार ने अग्निपथ स्कीम की ऊपरी सीमा पहले साल के लिए, तो याद रखना पहले वर्ष के लिए है ये, है ना, ऐसे 21 वर्ष है एज, मगर पहले वर्ष के लिए 21 वर्ष से बढ़ाकर कितने वर्ष कर दी गई? तो पहले वर्ष के लिए कर दी है 23 वर्ष। ध्यान रखना अग्निपथ स्कीम में पहले साल के लिए जो आयु है वो 23 वर्ष कर दी गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश के पूर्व कप्तान सैंतीस वर्षीय है विलियम पोर्टरफील्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट संन्यास ले लिया है? तो ये किस टीम के कप्तान रह चुके हैं, पूर्व खिलाड़ी रह चुके हैं, इन्होंने संन्यास ले लिया है। टीम का नाम है ऑप्शन डी आयरलैंड। आयरलैंड के एक खिलाड़ी हैं जिन्होंने संन्यास ले लिया है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने किस भारतीय अमेरिकी को पेंटागन के एक शीर्ष पद के लिए नामित किया है? तो इनका नाम है ऑप्शन ए राधा अयंगर। राधा अयंगर को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने भारतीय अमेरिकी को पेंटागन के एक उच्च पद से सम्मानित किया है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है राधा अयंगर। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन, भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष हैं ऑप्शन बी रंजना प्रसाद देसाई। ये भी याद रखना, नियुक्तियों पे भी क्वेश्चन आते हैं आपको। अगला देखते हैं, और ये शायद अंतिम क्वेश्चन है, आरती प्रभाकर को, अंतिम क्वेश्चन है, आरती प्रभाकर को किस देश के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अमेरिका है देश, अमेरिका देश के राष्ट्रपति वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में कौन बनी है? आरती प्रभाकर। आंसर इसका सही आएगा अमेरिका। तो चलिए आज के क्वेश्चन हम कंप्लीट कर लिए हमने, तो आज की क्लास भी कंप्लीट हो चुकी है। इसी तरीके से करंट अफेयर की ऑब्जेक्टिव क्लासेस चलती रहेगी, पूरे साल का करंट अफेयर हम कंप्लीट करेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, सभी को जय हिंद।